Good morning everyone, welcome back to the channel. So आज हम 5 जून के करंट अफेयर यहाँ पर देखने वाले हैं और आज ही आपकी मई की मंथली करंट अफेयर भी अपलोड कर दी जाएगी, तो आप उसको भी देख सकते हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन से पहले शॉर्ट न्यूज़ देखेंगे, दो तीन शॉर्ट न्यूज़ थी। पहली है पहली है टेक्सास जो है ये बना है largest state to ban transgender care for minors. उसके बाद नेक्स्ट है उड़ीसा का जो बालासोर रेलवे ट्रेजिडी हमें देखने को मिली थी। इनिशियली देखा गया था लगभग ढाई सौ लोगों की मौत हो गई थी और नाइन हंड्रेड लोग ये इंजर्ड थे, लेकिन अभी वापस से रिवाइज्ड डेटा जो हम देखते हैं उसके अकॉर्डिंग टू एटी एट लोग ऐसे हैं जिनकी मृत्यु हो गई है और एक हज़ार लोग इंजर्ड हैं। और उसके बाद नेक्स्ट है लक्ष्य सेन थाईलैंड ओपन में मेंस सिंगल्स का टाइटल हार गए हैं। किससे हार गए हैं? कुनलुवत वितिदसर्न से। ठीक है, तो ये छोटी छोटी सी थी, कुछ ज़्यादा डिटेल्ड कोई ऐसे देखने को नहीं मिली। तो चलिए क्वेश्चंस पर आते हैं। When is World Environment Day celebrated every year? ये दिन हर साल 5 जून को आज ही के दिन सेलिब्रेट किया जाता है। 2023 के लिए थीम है solutions to plastic pollution. Host कौन करता है इसको? UNEP, United Nations Environmental Programme. 2023 में होस्ट कंट्री कौन है? आइवरी कोस्ट, अफ्रीकन कंट्री है, इन पार्टनरशिप विद नेदरलैंड्स। ठीक है, और लास्ट ईयर की अगर आपको थीम याद रखनी है तो ओनली वन अर्थ है, अभी है सॉल्यूशंस टू प्लास्टिक पोल्यूशन। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, यहाँ पर देखें इंपॉर्टेंट डेज मई के जो हैं। एक मई को इंटरनेशनल लेबर डे होता है, गुजरात डे होता है, महाराष्ट्र डे होता है, सेकेंड ऑफ मई होता है वर्ल्ड अस्थमा डे और basically first Tuesday of May को ये सेलिब्रेट किया जाता है। तीन मई world press freedom day, सात मई को Rabindranath Tagore Jayanti and world world athletics day, आठ मई होता है वर्ल्ड रेड क्रॉस डे और वर्ल्ड थैलेसीमिया डे, ग्यारह मई को नेशनल टेक्नोलॉजी डे, बारह मई इंटरनेशनल नर्सेज डे, इक्कीस मई नेशनल एंटी टेररिज्म डे, बाईस मई होता है international day for biological diversity और इकतीस मई को होता है world no tobacco day. Who has become first female Secretary General of the World Meteorological Organization WMO की पहली फीमेल सेक्रेटरी जनरल? आप क्योंकि फीमेल पहली फीमेल बनी है तो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट है, सेलेस्टे सोलो। ठीक है, यहाँ पर देखें प्रेसिडेंट कौन है डब्ल्यू एम ओ के, तो नए प्रेसिडेंट इसके बने हैं अब्दुल्ला अल मंडोस, यूएई से बिलोंग करते हैं। चार साल के लिए इनका टर्म है, 2023 से 2027 तक रहने वाला है। फिर पहली secretary general, female secretary general WMO की ये बनी है सेलेस्टे सोलो, अर्जेंटीना से ये बिलोंग करती हैं। डब्ल्यू एम ओ की बात करें तो फॉर्मेशन इसका हुआ था ट्वेंटी थर्ड मार्च नाइनटीन फिफ्टी को, हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। हेड इसके अभी तक गरहार्ड एड्रियन थे। ठीक है, तो अब इनको रिप्लेस करके अब नए ये आ जाएंगे अब्दुल्ला अल मंडोस।
वर्ल्ड मटीरियोलॉजिकल डे सेलिब्रेट करते हैं 23 मार्च को। 23 मार्च क्यों? क्योंकि इसी दिन फॉर्मेशन हुआ था, है ना। थीम इसकी 2023 में थी the future of weather, climate and water across generations. यहाँ पर रिसेंट अपॉइंटमेंट्स देख लेते हैं। अमरेंदु प्रकाश जो हैं ये सेल के चेयरमैन बने हैं, अजय यादव एमडी बने हैं सेकी के, मनोज सोनी यूपीएससी के चेयरमैन हैं, प्रवीण सूद सीबीआई के डायरेक्टर हैं, Praveen Kumar Srivastava CVC central vigilance commissioner हैं। हमारे जो कैग हैं गिरीश चंद्र मुर्मू, इन्हें री इलेक्ट किया गया है अगले चार सालों के लिए as the external auditor of W H O. Doctor K Govindaraj जो हैं बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट बने हैं और आर एन जयप्रकाश ये बने हैं president swimming federation of India के। Who is the winner of Khelo India University Games 2023? तो ये जो विनर है पंजाब यूनिवर्सिटी इसमें रहा है। टॉप थ्री यूनिवर्सिटीज़ रही हैं पंजाब। पंजाब के 26 गोल्ड हैं, 17 सिल्वर हैं, 26 ब्रॉन्ज हैं, तो टोटल 69 मेडल्स हैं पंजाब के और इसी के साथ ये टॉप पर रहा है। नेक्स्ट है अमृतसर गुरु नानक देव और थर्ड पर है जैन यूनिवर्सिटी जो कि लास्ट एडिशन का चैंपियन था। ठीक है, only the shooting event were scheduled in New Delhi. Debut game जो है इस साल के रोइंग, ये जो गेम है रोइंग, ये रहा है डेब्यू गेम। मैस्कॉट इसका जीतू था, बारहसिंगा। 2023 में होस्ट किसने किया है? उत्तर प्रदेश ने। लास्ट ईयर कर्नाटका ने होस्ट किए थे और 2021 में उड़ीसा के द्वारा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स को होस्ट किया गया था। ठीक है, 2023 में विनर पंजाब यूनिवर्सिटी। यहाँ सेकेंड एडिशन के बारे में दी गई हैं चीज़ें। 2022 में जो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स हुए थे, सेकेंड एडिशन था इसका, कर्नाटक में हुए थे। मैस्कॉट वीरा था। टॉप थ्री यूनिवर्सिटीज़ जो थी मेडल टेली में वो Jain university, lovely professional university और पंजाब। तो अभी बस ये दोनों जो हैं आपस में एक्सचेंज हो गई हैं, है ना। टॉप पर पंजाब आ गई, थर्ड पर जैन यूनिवर्सिटी हो गई है। What is the purpose of R B I's hundred days hundred pays campaign? इसका आंसर क्या होगा? To reduce the quantum of unclaimed deposits. ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। अभी यहाँ पर हम देख लेते हैं इसके बारे में डिटेल। कैंपेन का एम क्या है? To trace and settle the top hundred unclaimed deposits of every bank in every district within hundred days. यहाँ भी हंड्रेड, यहाँ भी हंड्रेड, मतलब हंड्रेड डेज हंड्रेड पेज, इसीलिए इसका ये नाम रखा गया है। आरबीआई से रिलेटेड स्टैटिक जीके देखें तो एक अप्रैल 1935 इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है। सर ऑसबोर्न स्मिथ जो है वो पहले गवर्नर थे आरबीआई के। सी डी देशमुख पहले इंडियन गवर्नर आरबीआई के थे। शक्तिकांत दास ट्वेंटी फिफ्थ गवर्नर हैं। और आरबीआई के द्वारा रिसेंटली हार्बिंजर 2023 अनाउंस किया गया था। एक हैकेथन है ये, फिर हम देखें आरबीआई ने लॉन्च किया था Utkarsh 2.0 second phase of its medium term strategy for strengthening regulatory and supervisory mechanism. ठीक है, तो अगर पूछा जाए उत्कर्ष 2.0 क्या है, एक मीडियम टर्म स्ट्रैटेजी है आरबीआई की। Who becomes first country to start putting health warnings on cigarettes? ये कंट्री कौन सी बनी है, तो कनाडा है। डिटेल यहाँ पर देखें, कनाडा बनी है पहली country in the world to stipulate that individual cigarettes carry mandatory health warnings. ठीक है, तो इस तरह के रेगुलेशंस कनाडा ने जारी किए हैं और पहली कंट्री है ये ऐसी। यहाँ पर फर्स्ट कंट्री इन वर्ल्ड देखिए तो स्पेन जो बना है पहली यूरोपियन नेशन बना है to to authorise paid menstrual leave for women. Bharat में केरला में हमने देखा था यूनिवर्सिटीज़ में। माल्टा पहली यूरोपियन कंट्री है जिसने अलाउ किया है लिमिटेड कल्टीवेशन एंड पोजेशन को of cannabis for personal use. India पहली कंट्री बनी है to extend its assurance to Sri Lanka for its debt restructuring और कितना अश्योरेंस एक्सटेंड किया गया है वन बिलियन डॉलर का। न्यूजीलैंड ने न्यूजीलैंड जो है वर्ल्ड की पहली क्लाइमेट चेंज लॉ बनाया है फॉर फाइनेंशियल फर्म्स। और फिर हम देखते हैं जापान की Sumitomo forestry company and Kyoto university, इन्होंने एम किया है to launch the world's first wood based space satellite by 2023। अगला क्वेश्चन है according to EPFO data which state has recorded the highest formal job creation. तो ईपीएफओ यानी कि एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन, इसने एक डेटा रिलीज़ किया है और क्योंकि नाम से समझ में आ रहा होगा एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन, तो एम्प्लॉयज़ के बारे में जो भी चीज़ें हैं देश में फॉर्मल इनफॉर्मल सारा डेटा ये इसी के कंट्रोल में होता है। तो रिसेंटली जो डेटा जारी किया गया है उसमें बताया गया है कि महाराष्ट्र जो है वहाँ पर हाईएस्ट फॉर्मल जॉब क्रिएशन देखने को मिला है। अभी यहाँ पर डिटेल्स देखें तो ईपीएफओ के अकॉर्डिंग 1.39 करोड़ पीपल जो हैं लोग हैं इन्होंने फॉर्मल जॉब ये प्राप्त की है फाइनेंशियल ईयर 23 में और number of net payroll additions increased around 13%। अब हाईएस्ट जॉब क्रिएशन कहाँ देखने को मिला है? महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा अराउंड 22%, फिर तमिलनाडु है थर्ड पर कर्नाटक, फोर्थ हरियाणा और फिफ्थ पर गुजरात। ये स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पर फॉर्मल सेक्टर में फॉर्मल जॉब क्रिएशन जो है हाईएस्ट देखने को मिला है। Which bank will give first edition of Rashtrabhasha Samman award? ये बैंक है बैंक ऑफ बड़ौदा और पहला एडिशन ये देने वाला है। उसके लिए नॉमिनेशंस जो है इनवाइट किए गए हैं और ये सब जो प्रक्रिया है शुरू कर दी गई है। ठीक है, 12 जून को ये अवार्ड्स जो हैं प्रोवाइड किए जाएंगे। तो bank of Baroda India's leading public sector bank, इसने अनाउंस किए हैं nominations for the first edition of Bank of Baroda Rashtrabhasha Samman awards. Total 12 titles in Odia, Urdu, Punjabi, Nepali, Bengali, Marathi, Tamil इन्हें फीचर किया गया है लॉन्ग लिस्ट में। ठीक है, तो बेसिकली जो भारत की शेड्यूल लैंग्वेजेस हैं 22 उनको प्रमोट करने के लिए उन लैंग्वेजेस में जो भी बुक्स लिखी गई हैं उन्हें सम्मान देने के लिए इन अवार्ड्स को शुरू किया जा रहा है। Award will be presented to both the author of the original work and its Hindi translator. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है which country won the Dhofar municipality men's junior Asia cup 2023। तो पहली चीज़, ये मेंस जूनियर एशिया कप कहाँ देखने को मिला हमें? ओमान में देखने को मिला। और ये जीता कौन है? ये जीता है इंडिया, पाकिस्तान को हराकर। विनर रहा है इंडिया। इंडिया का फोर्थ टाइटल था और इस फोर्थ टाइटल के साथ ही सबसे ज़्यादा टाइटल जीतने वाला भारत हो गया है। ठीक है, रनर अप इसमें पाकिस्तान है। कहाँ हुए? सलाला ओमान में। उत्तम सिंह जो कि इंडियन टीम के कैप्टन थे, इन्हें प्लेयर ऑफ द मैच दिया गया है। ठीक है, और ये जो टूर्नामेंट होता है ना, मेंस जूनियर एशिया कप 2023 हुआ है, पहली चीज़ तो अंडर 21 है ये। ठीक है, और ये जो है सर्व करता है as a qualification tournament for men's international hockey federation hockey junior world cup. तो जो international men's international hockey federation का हॉकी जूनियर वर्ल्ड कप होता है उसके लिए क्वालिफिकेशन के तौर पर इस टूर्नामेंट को देखा जाता है। ठीक है, उसके लिए जो प्लेयर्स चुनने हैं वो यहाँ से चुने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, international sex workers day is observed on which date. इस दिन को 2 जून को सेलिब्रेट किया जाता है। क्यों किया जाता है? To honour the sex workers who are victims of cruelty and violence and acknowledge them as valuable contributors to society. Theme रखी गई है एक्सेस टू जस्टिस। अब लास्ट में एक क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, K Keerthivasan has been appointed as the new MD and CEO of which company. Options हैं TCS, NPCL, सेल या फिर जियो। इसी के साथ वीडियो का होता है अंत। कुछ छोटी लग सकती है। Thank you so much for watching. जय हिंद।